हेलो फूडीज तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए ऐसी दाल। इसे खाने के बाद ना आप सारी दालों को भूल जाने वाले हैं। इतनी टेस्टी, इतनी सरल कि ना आपको अलग से उबालना है, ना ही कोई मेहनत है, ना ही कोई झंझट है। तो ये दाल है हमारे खड़े मसूर की दाल। जो मसूर की दाल आती है ना, जो खड़ी रहती है और जिसको हम पिसवाते हैं फिर वो लाल रंग की होती है, बस वही है ये दाल, खड़े मसूर की दाल। इतनी टेस्टी, इतनी टेस्टी कि इसके आगे ना आपको दाल मखनी भी फीकी लगेगी। मैं सच बोल रही हूँ, मेरी ना ये बहुत फेवरेट है और इतनी टेस्टी, इतनी सरल है ना कि आपको क्या ही जो बताऊँ। मैंने जब इसे पहली बार अपने ससुराल में बनाया था तो सबको ये दाल बहुत अच्छी लगी थी। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करना और वीडियो को ना बिल्कुल भी स्किप करके नहीं देखें, नहीं तो आप ये समझ में नहीं आएगा कि कब मैंने कौन सी चीज़ डाली है। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और ना एक भी चीज़ को स्किप नहीं करना। तो चलिए देखते हैं मैंने इस वीडियो को कैसे बनाया है। तो ये जो दाल है इसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए बस भिगाया था। तो खड़ी मसूर की दाल है, इसको अच्छे से धोने के बाद हमने इसको चार घंटे के लिए ना भिगा दिया था। इसी की आज हम दाल बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कटोरी दाल ली है। अगर वज़न की कहें तो लगभग 250 ग्राम दाल है ये। तो पाँच से छः लोगों के लिए दाल बन जाती है। अगर आप लोग ज़्यादा लोग दाल खाते हो, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में दाल खाते हो तो चार लोगों के लिए है। तो यहाँ देखिए मैं तेल डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो वेजिटेबल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट तो ना मस्टर्ड ऑयल में ही आता है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले डाला है ज़ीरा और उसके बाद डाला है मैंने तेज़पत्ता। चार से पाँच डाली है यहाँ पे लौंग और चार से पाँच ही डाली है काली मिर्ची। अब यहाँ पे दो मीडियम साइज़ की प्याज को ना मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया था और उसको डाल दिया है और इसको अब हम अच्छे से चला रहे हैं। तो ये जो दाल है ये कुकर में ही बन जाती है, इसको अलग से उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना ही कोई झंझट होता है आपको इसको पकाते समय ही उबालने। तो यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा है और छः से सात लहसुन की कलियाँ जिनको मैंने अच्छे से ना कद्दूकस कर लिया था और इसको अब मैं डाल रही हूँ। तो लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप लोग प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन इस दाल में प्याज और लहसुन तो पड़ती ही पड़ती है। इसको हमें अच्छे से भुनना है। क्या होता है ना, कभी-कभी हम लोग जल्दी में होते हैं और मसाले को भुनते नहीं हैं, फिर वो टेस्ट नहीं आता है। तो मसालों को बहुत अच्छे से भुनना है। चार से पाँच यहाँ पे मैं हरी मिर्ची का यूज़ कर रही हूँ। तो इनको अच्छे से हम भुन लेते हैं। चटपटी दाल रहती है, यह बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इसे आप बना लेंगे ना तो ना आप इसे हमेशा बनाएंगे, बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। जब ये मसूर की दाल को, जब इसकी वैसी दाल आती है ना जो टूटी हुई लाल कलर की मसूर की दाल, वो उतनी अच्छी नहीं लगती है मुझे।
वो थोड़ी थोड़ी अरहर की दाल की ऐसी लगती है, लेकिन इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब होता है, बहुत अच्छा होता है। मैं बता रही हूँ आपको कंपेयर करके कि जो दाल मखनी होती है ना और ये वाली दाल, अगर आप मेरे को इन दोनों दालों को बोलोगे मतलब आपको कौन सी खानी है तो मैं ये मसूर की दाल खाना पसंद करूँगी, मतलब मुझे इतनी ही पसंद है। उसके बाद दाल मखनी और उसके बाद कोई और दाल, इतनी टेस्टी लगती है। एक बार आप इसे बना के देखेंगे ना तब आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे लगभग चार टमाटर ना मीडियम साइज़ के थे, तो उनको ना मेरे पास ये एक चॉपर टाइप का बोलूँ क्या बोलूँ, इसमें बहुत बारीक हो जाता है, इसमें मिक्सी से मुझे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अब मैंने यहाँ पर डाला है नमक। सारा खेल होता है मसालों को पकने का, तो अगर आप इसको अच्छे से भुनोगे तो उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हल्दी, तो एक चम्मच, छोटी चम्मच उसका एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच मैंने यहाँ पे यूज़ किया है धनिया पाउडर। अब हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं एक चम्मच लाल मिर्च। तो देखिए बार बार ना मेरी लाइट जा रही थी, बार बार आ रही थी, इसलिए मैंने मिक्सर का यूज़ ही नहीं किया। इसलिए मसाले को जो मेरा टमाटर था ना उसको पीसने के लिए मेरे पास एक चॉपर टाइप का है, उसका मैंने यूज़ किया था। तो देखिए बहुत अच्छी खुशबू आने लगी थी, इसको अभी चलाते रहना है। और देखिए किस तरीके से कलर ना बिल्कुल चेंज हो गया। तो, तो इसको ना इतना भुनना है कि जो आपका ऑयल है ना वो बिल्कुल अलग सा हो जाए। बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। एक बार मेरे कहने पे ना इस दाल को आप ज़रूर बनाना। जब हम ये दाल बनाते हैं ना तो हम कोई सब्जी भी नहीं बनाते हैं, नहीं तो हमारे यहाँ क्या होता है ना कि सब्जी आप बनाओ, दाल बनाओ, चावल बनाओ, रोटी बनाओ। जब हमारे यहाँ ये दाल बनती है तो हम सब्जी बनाते ही नहीं है, फिर हम यही दाल बनाते हैं, रोटी बनाते हैं, चावल बनाते हैं। अब देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है। तो ये जो दाल मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगाई थी ना, इसको डाल दूंगी मैं और अच्छे से इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छी लगती है यार ये दाल, बहुत अच्छी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। अब मसालों में ना अच्छे से ना इसको कोट कर लेंगे। तो ये ज़रूरी है आपको, अगर ये टेस्टी दाल बनानी है ना तो मसालों को बहुत अच्छे से भुनना है, मतलब और अच्छे से ना बिल्कुल आपका लो फ्लेम होना, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल हाई फ्लेम पर भुनो और जल जाए आपका मसाला। तो अब ना मैं यहाँ पे पानी डालूंगी, तो लगभग एक कटोरी दाल के लिए मैंने यहाँ पे साढ़े चार से पाँच कटोरी पानी डाला है। और इसको ना बहुत अच्छे से मिक्स करना है। और हमने रात भर इसको नहीं भिगाया था, अगर आप चाहें तो रात भर इसको भिगा सकते हैं, तो उससे क्या होता है ना जल्दी पक जाती है। अब इसको हमने तीन से चार घंटे के लिए भिगाया था, तो क्या करेंगे ना कि चार सीटी तो हाई फ्लेम पे लेंगे और चार सीटी लेंगे लो फ्लेम पे, बहुत अच्छे से पक जाएगी। अगर थोड़ी सी कसर हो, अगर आपके कुकर में कभी-कभी चेंज होता है तो आप एक बार खोल के देख लेना, ठीक है ना। तो चार सीटी लो फ्लेम और चार सीटी हाई फ्लेम। तो देखिए दाल पक के रेडी हो गई है। और ये देखिए ये देखिए टेक्सचर, वाह भाई वाह, इतनी टेस्टी लग रही थी ना, पता बनते से ख़त्म हो जाती है। और एक और बात, ये जो दाल है ना ये गरम गरम अच्छी लगती है। अगर ये दाल ठंडी होगी ना तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो अगर आपको बाद में खाना खाना हो तो इसको गर्म कर लेना तो बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि ये दाल गर्म ही अच्छी लगती है। अगर आप ठंडी खाओगे ना तो फिर वो टेस्ट नहीं आएगा। अब ढेर सारा मैंने यहाँ पर डाल दिया धनिया। आपकी श्रद्धा है, जितना धनिया डालो उतना ही अच्छा लगेगा। तो मैंने तो डाल दिया ढेर सारा धनिया और बिल्कुल बनके रेडी हो गई है मेरी दाल। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना, और हाँ मेरी वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना, लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।